Hello friends, welcome to EduHubOnlineClasses. दोस्तों, आज इस वीडियो में आपसे एक बहुत ही ज़बरदस्त टॉपिक के ऊपर डिस्कस करूंगा कि आप अपने blog को गूगल adsense के अंदर कैसे ऐड कर सकते हैं और उसका बहुत ही सिंपल तरीका आपको बताने वाला हूं जिससे आपके blogger पर आपको अपने ऐड देख सकते हो। ठीक है, तो बहुत सिंपल तरीका क्या है, ये सबसे पहले ये आपका एक blogger अकाउंट है। आप अपने blogger अकाउंट को अपने हिसाब से डिज़ाइन कर सकते हो, अपने हिसाब से इसके अंदर कोई भी थीम इम्प्लीमेंट कर सकते हो। अगर आपको इसके ऊपर भी वीडियो चाहिए तो मैं आपको इसके ऊपर पूरा वीडियो बनाकर दे सकता हूं। लेकिन आज हमारा जो टॉपिक रहेगा कि हमारा जो blog अकाउंट बना हुआ है उसको हम गूगल adsense अकाउंट से कब और किस तरीके से कनेक्ट कर सकते हैं। तो ये हमारा blog अकाउंट है। अब हमें क्या करना है, अपने गूगल adsense अकाउंट को लॉगिन करना है, जो कि मैंने यहाँ पर कर रखा है। अपना गूगल adsense अकाउंट आप लॉगिन कर लीजिए। उसके बाद आप अपने blog अकाउंट पर जाकर जो आपका यूआरएल है उस यूआरएल को कॉपी कर लीजिए। ठीक है, अपना जो आपका यूआरएल है उस यूआरएल को आप कॉपी कर लीजिए। उसके बाद आपको जाना है गूगल adsense अकाउंट पर। गूगल adsense अकाउंट पर जाने के बाद यहाँ पर ऑप्शन आएगा साइट का, ये आप यहाँ पर देख पा रहे हैं साइट्स। आपको इस साइट्स पर क्लिक करना है, अपने गूगल adsense अकाउंट के साइट्स पर क्लिक करना है। आपको गूगल आपका जो blogger अकाउंट है उसके लिए आपको किसी तरीके की डोमेन को खरीदने की ज़रूरत नहीं है। जो blogger ने आपको डोमेन दिया है उसी डोमेन को आप अपने गूगल adsense अकाउंट से रजिस्टर्ड कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल रहा है फ्रेंड्स न्यू साइट पर, तो आप यहाँ पर क्लिक करेंगे। न्यू साइट पर क्लिक करके यहाँ पर आपकी जो वेबसाइट है, आपने जो कॉपी किया है यूआरएल, उसको यहाँ पर सिंपल पेस्ट कर देंगे। पेस्ट करने के बाद यहाँ पर बटन आ रहा है सेव का, इस पे आपको सेव बटन पर क्लिक करना है। जैसे ही आपने यहाँ पर सेव बटन पर क्लिक किया है तो ये गूगल adsense अकाउंट के द्वारा आपका blogger अकाउंट कनेक्ट हो गया है। अब आपको यहाँ पर नेक्स्ट पे क्लिक करना है, रिव्यू रिक्वेस्ट रिव्यू पर क्लिक करना है, जिससे आपका क्या रिव्यू है वो यहाँ पर दिखा देगा। और उसी के साथ में आपका यहाँ पर connect your site review request पर आप क्लिक कर सकते हैं, कनेक्ट साइट पर क्लिक कर सकते हैं। आपका जो यहाँ पर आप देख सकते हैं getting your site ready to show ads, आपका जो blogger अकाउंट था वो गूगल adsense अकाउंट से कनेक्ट हो गया है।
अब आपको यहाँ पर ऐड देख सकते हो। अब आपका जो blogger अकाउंट है उसके ऊपर काम स्टार्ट हो चुका है। अब मैं आपको एक और ऑप्शन यहाँ पर दिखाऊंगा जिससे आप और भी इसको स्मूथ बना सकते हो। तो उसके लिए आपको क्या करना है, आप यहाँ पर ऑटो ऐड का एक ऑप्शन मिलेगा, उस पर क्लिक कर दीजिएगा, जिससे क्या होगा कि आपके blogger पर आपको अपने हिसाब से ऐड ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। आपका blogger खुद ही ऐड जो है अपने आप गूगल adsense अकाउंट से ले लेगा। ठीक है, सबसे पहली बात तो यहाँ पर आप ऑटो ऐड पे क्लिक करेंगे तो आपके पास ऐड आ जाएंगे और कहाँ कहाँ पे ऐड आएंगे ये देख सकते हो। ऑटो ऐड एग्जाम्पल के द्वारा ये बताया गया है कि कहाँ कहाँ पर ऐड आएगा और ऐड का साइज क्या रहेगा। ये गूगल ऑटोमेटिकली डिसाइड करेगा और आपके यहाँ पर ऐड ऐड कर देगा। एक चीज़ और ध्यान रखना फ्रेंड्स, जब भी आप जो भी थीम सेलेक्ट करो उस थीम में आपको ये देखना है कि मैक्सिमम ऐड कितने आ सकते हैं, क्योंकि जितने ज़्यादा ऐड आएंगे उतना ही ज़्यादा आपको उस थीम से बेनिफिट मिलने वाला है। सिंपल सी बात है, जितने ज़्यादा ऐड उतने ही ज़्यादा अर्निंग आपको यहाँ पर मिलेगी। ठीक है, तो बस आपको ये चेक करना है कि कितने ज़्यादा ऐड जो है आपको इसके अंदर मिल रहे हैं थीम के अंदर। किसी थीम में छः ऐड है, किसी में आठ है, किसी में बारह है। तो आपको अपने हिसाब से सेलेक्ट थीम को ही, अच्छी थीम को ही सेलेक्ट करना है। तो ये हो गया आपका दोस्तों किस तरीके से आप जो है यहाँ पर अपना ऐड ऐड कर सकते हो। और उसके बाद यहाँ पर ऑप्शन आ रहा है apply to site. Apply to site पर क्लिक करेंगे, सेव करेंगे तो ये जो ऐड है आपका, आपके पूरे blog अकाउंट के अंदर ऐड हो चुका है। ठीक है, तो ये बहुत सिंपल है। यहाँ पर आप देख पाओगे, यहाँ पर लिखा हुआ आ रहा है ऑटो ऐड ऑन हो चुका है, आपका ऐड जो है यहाँ पर अब लग चुका है। अब आपकी रिपोर्ट यहाँ पर आएगी, इस रिपोर्ट के अकॉर्डिंग आप यहाँ पर चेक कर सकते हो कि आपके blog से जो है आपको कितनी अर्निंग हो रही है। तो ये बहुत ही सिंपल प्रोसेस है। अगर आपको अच्छा लगा वीडियो तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और इस तरह की और भी वीडियो पाने को, पाने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thank you, have a nice day, bye bye.